हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? class 10th ज्योग्राफी खंड ख आपदा प्रबंधन में इकाई पांचवा आपदा काल में वैकल्पिक संचार व्यवस्था, इसके अभ्यास के प्रश्न हल करेंगे।
ऑब्जेक्टिव
क्वेश्चन, सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने का मुख्य कारण है, कौन से कारण है? चार ऑप्शन है। देखिए, सामान्य संचार व्यवस्था को बाधित होना के कारण है, यानी बंद होने के कारण है। पहला है केबल टूट जाना, ठीक है, बिजली आपूर्ति बाधित होना, इसी तरीके से चार कारण है। तो ऑप्शन में क्या है? तो ऑप्शन में देखते हैं तो पहला कारण तो दिया गया है केबल टूट जाना, तो इसका हमारा हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, बिल्कुल सही होगा। यह संचार का सबसे लोकप्रिय साधन है, जो सबसे जाना माना पसंदीदा साधन कौन सा है? सं-, संचार का सबसे लोकप्रिय साधन सार्वजनिक टेलीफोन सेवा है, तो इसका ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल सही होगा हमारा। तीसरा है सुदूर संवेदी उपग्रह रिमोट सेंसिंग उपग्रह का प्रयोग किसके लिए होता है? देखिए, ये उपग्रह संचार में आ जाएंगे तो इसमें क्या होता है, दूरदर्शन, ठीक है, दूरदर्शन का प्रसार हो गया, मौसम विज्ञान, आपदा संबंधी चेतावनी हो गए, यानी कुल मिलाकर संचार उपग्रह के माध्यम से संचार व्यवस्था संचालित होती है, ठीक है। और इस उपग्रह संचार में भी क्या होता है, टेलीफोन हो गया, मोबाइल हो गया, ठीक है, वो सभी कार्य इसमें आ जाएंगे, तो हम बाद में देखेंगे। इसका कौन सा होगा, तो इसका हो जाएगा आपका दूर संचार सेवा के लिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल। अगला देखिए लघुत्तरीय प्रश्न पहला, सामान्य संचार व्यवस्था के बाधित होने के प्रमुख कारण को लिखिए। जो सामान्य संचार व्यवस्थाएं हैं कैसे बाधित होती हैं, प्रमुख कारण हमें लिखना है। देखिए, सामान्य संचार व्यवस्था जो बाधित कई कारण से होते हैं, इनमें प्रमुख है निम्नलिखित। केबल टूट जाना, ये कैसे होता है? आपदा के समय ही होता है, ठीक है। पहला केबल टूट जाना, आपको यहीं से लिखना है ये पूरा। पहला केबल टूट जाना, ठीक है, केबल टूट जाता है। दूसरा है बिजली आपूर्ति बंद होना, बिजली आपूर्ति बंद हो जाएगी, संचार व्यवस्था बंद हो जाएगा। संचार भवनों के ध्वस्त होने पर संचार यंत्रों का क्षतिग्रस्त हो जाना और ट्रांसमिशन टावर का क्षतिग्रस्त हो जाना, तो ये चार प्रमुख कारण हो गए। यही आपको लिखना है, ज़्यादा लंबा नहीं करना है। ये चारों पॉइंट लिखना है, यही संचार व्यवस्था के बंद होने, ठप होने के कारण होते हैं। दूसरा देखिए क्या है, प्राकृतिक आपदा में उपयोग होने वाले किसी एक वैकल्पिक संचार माध्यम की चर्चा कीजिए। देखिए, वैकल्पिक संचार साधन में जो प्राकृतिक आपदा में तीन होते हैं, पहला होता है रेडियो संचार, दूसरा होता है हेम रेडियो और तीसरा होता है हमारा उपग्रह संचार। तो किसी एक के बारे में हमें बताना है, तो हम बताएंगे उपग्रह संचार के अंतर्गत जो प्रयोग होता है उपग्रह फोन के बारे में, ठीक है। तो इसको हम इस तरीके से लिखेंगे। वैकल्पिक संचार माध्यम में आपदा के समय सबसे अधिक उपयोग उपग्रह फोन है, जो बहुत ही विश्वसनीय साफ आवाज़ में डाटा संचार की सुविधा किसी भी आपदा के समय दिया जा सकता है। अन्य आपदाएं ठप पड़ जाए तो इसका हम प्रयोग कर सकते हैं।
इसके बाद देखिए लॉन्ग क्वेश्चन है पहला, प्राकृतिक आपदा में वैकल्पिक संचार माध्यम का विवरण प्रस्तुत करें। अभी हमने देखा तीन होते हैं, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण लॉन्ग क्वेश्चन लिखेंगे। वैकल्पिक संचार साधन, इसमें तीन है, मैंने बताया आपको, रेडियो संचार, हेम रेडियो और संचार उपग्रह, इन्हीं के बारे में लिखना है। और हमें काफ़ी संक्षेप में इम्पोर्टेंट पॉइंट को शामिल करना है। जैसे हम लिखेंगे रेडियो संचार में, तो ये रेडियो संचार जो है ये रेडियो तरंग इलेक्ट्रोमैग्नेट पर आधारित होती है, जिसमें उच्च फ्रिक्वेंसी द्वारा लंबी दूरियाँ और कम फ्रिक्वेंसी द्वारा कम दूरियों का ये प्रयोग करके हम संचार यानी डाटा को एक स्थान दूसरे स्थान भेज सक-, भेज सकते हैं। दूसरा होता है हेम रेडियो। तो आइए इसका आंसर हम लिखते हैं काफ़ी अच्छे से। तो आपको ऐसे करना है, आपदा प्रबंधन में वैकल्पिक संचार माध्यम निम्नलिखित है। पहला है रेडियो संचार, रेडियो कम्युनिकेशन। इसमें रेडियो तरंग इलेक्ट्रोमैग्नेट होती है, इसके माध्यम से संदेशों को उच्च फ्रीक्वेंसी तथा निम्न फ्रीक्वेंसी से आसानी से भेज या प्राप्त करते हैं। पहला हो गया। दूसरा है हेम रेडियो। ये क्या होता है? तो ये विशेष फ्रीक्वेंसी की तरंगों से संचालित होती है जो अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार नियमों के अनुसार होती है। जैसा कि यहाँ पे बताया गया है, कुछ विशेष फ्रीक्वेंसी द्वारा संचालित होती है जो अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार नियमों पर आधारित होती है। ठीक है, और ये, ये किसके अधीन होती है? ये भारत के संचार मंत्रालय के अधीन होती हैं। और इसकी खास बात ये है कि विभिन्न जो संचार साधन है वो ठप पड़ जाए तो ये सफलतापूर्वक कार्य करते रहता है हेम रेडियो। तो ऐसे लिखेंगे, ठीक है, जो अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार नियमों के अनुसार संचालित होती है, जिसका संचार मंत्रालय करती है। हेम रेडियो बड़ी आपदा आने या अन्य संचार माध्यमों के विफल हो जाने, ठप हो जाने के बाद भी ये आसानी से काम करता है। और तीसरा हमारा है सबसे महत्वपूर्ण उपग्रह संचार। ठीक है, देखिए उपग्रह संचार में दूरदर्शन, रेडियो, ठीक है, मोबाइल फ़ोन, ये सारे किसके द्वारा संचालित होते हैं? उपग्रह संचार द्वारा ही संचालित होते हैं। तो इसके बारे में लिखेंगे हम। चार और संवेदी सुदूर संवेदी उपग्रह प्रमुख है जो दूरसंचार, मौसम विज्ञान, आपदा संबंधी चेतावनी प्रसारित करता है, ठीक है, दूरसंचार द्वारा। और इसमें उपग्रह फोन शामिल है जिसमें स्पष्ट एवं विश्वसनीय ध्वनि में डाटा संचार की सुविधा देता है, जिसमें अन्य महत्वपूर्ण है, ठीक है, इसमें अन्य महत्वपूर्ण है संचार उपग्रह, इस, ठीक है, जो अंतरिक्ष में स्थापित रेडियो रिले स्टेशन जिसमें सेट फोन, उपग्रह आधारित फोन टर्मिनल प्रयोग होता है, जो मोबाइल और ई कम्युनिकेशन को संचालित करता है। तो ये तीनों शामिल हो गए वैकल्पिक संचार माध्यम। समझ में आ गया?
ये तो हमारा हो गया। इसके बाद दूसरा देखिए क्या है, हेम रेडियो पे हमें नोट लिखना है, बारे में बताना है, उपग्रह संचार के बारे में बताना है। तो आइए लिखते हैं। तो पहले आपको यही आपको लिख लेने हैं, पहले लिखना है हेम रेडियो। तो ये विशेष फ्रिक्वेंसी की तरंगों से संचालित होती है, जो अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार नियमों के अनुसार होता है, जिसका नियंत्रण संचार मंत्रालय करती है। हेम रेडियो बड़ी आपदा आने या अन्य संचार माध्यमों के विफल हो जाने के बाद भी कार्य करता है। ये हो गया हेम रेडियो। अब इसके बाद उपग्रह संचार के बारे में लिखेंगे। देखिए हम इस तरीके से, इसमें संचार और सुदूर संवेदी उपग्रह प्रमुख है, जो दूरसंचार, मौसम विभाग और आपदा संबंधी चेतावनी प्रसारित किया जाता है। मैंने तो मैंने अभी बताया आपको, तो इसे आपको पूरे लिख लेने हैं।